Hello friends, welcome to tech by RP India YouTube channel. दोस्तों, करेंसी नोट प्रेस नासिक की न्यू रिक्वायरमेंट आ चुकी है, जिसका ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो चुका है। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको complete step by step full process बताने वाला हूं कि आप कैसे CNP Nashik का ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, वो भी अपने मोबाइल फ़ोन से। तो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं या फिर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे कि मेरी आने वाली वीडियोस आप सबसे पहले देख सको। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि देख सकते हैं, CNP Nashik की न्यू रिक्वायरमेंट आई हुई है, जिसका ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो चुका है 26 नवंबर 2022 से और इसका लास्ट डेट होने वाला है 16 दिसंबर 2022 तक। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे जनरल ओबीसी के लिए यहाँ पे छः सौ रुपये की फ़ी रखी गई है, वहीं एससी एसटी कैंडिडेट के लिए यहाँ पे दो सौ रुपये फ़ी रखी गई है। एज लिमिट की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे 18 से 30 वर्ष के कैंडिडेट और यहाँ पे जूनियर टेक्नीशियन के लिए यहाँ पे 18 से 25 वर्ष के कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे टोटल 125 पोस्ट आई हुई है, जिसका आप वैकेंसी डिटेल्स चेकआउट कर सकते हैं जॉब रास्ता डॉट कॉम की वेबसाइट पे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको इम्पोर्टेंट लिंक्स मिल जाएगा, जो कि यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई का लिंक मिल जाएगा, ऑफिशियल नोटिफिकेशन का लिंक मिल जाएगा और यहाँ पे इनकी ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा। दोस्तों फॉर्म अप्लाई करने से पहले इनका नोटिफिकेशन डाउनलोड करके रीड आउट कर लीजिएगा, उसके बाद ही फॉर्म को अप्लाई कीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पे मैं अप्लाई लिंक पे क्लिक कर लेता हूँ। जैसे ही आप अप्लाई लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस दिखेगा। दोस्तों यहाँ पे आपको रिक्वायरमेंट डिटेल्स यहाँ पे मिल जाएगा और दोस्तों यहाँ पे अगर आपका अकाउंट पहले से है तो यहाँ पे आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड और इस कैप्चा कोड को डाल के यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। अगर आपका अकाउंट नहीं है तो यहाँ पे आपको click here for new registration पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही इस पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन होके आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे आपको अपना बेसिक सा डिटेल्स फिल करना है। जैसे कि यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना first name, confirm first name, उसके बाद यहाँ पे मिडिल नेम, उसके बाद यहाँ पे लास्ट नेम इंटर करना है, उसके बाद यहाँ पे कंफर्म लास्ट नेम, उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर इंटर करना है, कंफर्म मोबाइल नंबर। उसके बाद यहाँ पे अगर आपके पास अल्टरनेट नंबर है तो यहाँ पे आप इंटर कर सकते हैं या इसे छोड़ भी सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी डालिए, उसके बाद यहाँ पे ईमेल आईडी का डोमेन नेम, उसके बाद यहाँ पे कंफर्म ईमेल आईडी, देन यहाँ पे इस कैप्चा कोड को यहाँ पे इंटर कीजिए। उसके बाद यहाँ से आप सेव एंड नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर लीजिए। जैसे ही आप सेव एंड नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस दिखेगा। अब दोस्तों यहाँ पे आपको अपना फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड करना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप guidelines for scanning the photograph and signature पे क्लिक करके यहाँ से आपको अपनी फोटोग्राफ के यहाँ पे गाइडलाइंस जो है आप देख लीजिए। तो दोस्तों जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे जो फोटोग्राफ का साइज़ रखा गया है 20 से 50 केबी के बीच में रखा गया है और सिग्नेचर का साइज़ जो है 10 से 20 केबी के बीच में रखा गया है।
दोस्तों इसके इस साइज़ का आपको फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर को यहाँ पे आपको बना लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड कर लेना है। फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड करने के बाद दोस्तों यहाँ पे I confirm में यहाँ पे दोनों पे I confirm check पर पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस दिखेगा। अब दोस्तों यहाँ पे आपको अपना पोस्ट यहाँ पे प्रेफरेंस देना है, कौन सी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी कैटेगरी सेलेक्ट करनी है। उसके बाद यहाँ पे अगर आप पीएच कैंडिडेट हैं तो यहाँ पे आप एस या नो कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे अपना रिलीजन सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद यहाँ पे अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो यहाँ पे आप एस या नो सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अगर आप माइनॉरिटी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं तो आप यहाँ पे एस या नो सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे अगर आप डिवोर्स पर्सन है, वुमेन है, यहाँ पे आप उसे भी एस या नो सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे अपनी नेशनैलिटी सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद यहाँ पे अगर आप S P M C I L में अगर आप एम्प्लाई हैं तो यहाँ पे आप एस या नो सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लाई हैं तो यहाँ पे आप एस या नो सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद यहाँ पे आप अपना जेंडर सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अगर आप जुड़वा भाई बहन हैं तो आप यहाँ पे एस या नो कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे उनका जेंडर यहाँ पे सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद यहाँ पे अपना मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद यहाँ पे अपना फादर का नेम, मदर का नेम, उसके बाद यहाँ पे अपनी पति पत्नी का नाम एंटर कीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप अपना कोरेस्पॉन्डेंस एड्रेस एंटर कीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अगर आपका कोरेस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस अगर सेम है तो यहाँ पे आपको सेम एज पे यहाँ पे चेक मार्क पे क्लिक कर लेना है। एड्रेस एंटर करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको वैलिडेट your details पे क्लिक करना है। Then यहाँ से आपको सेव एंड नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको अपना क्वालिफिकेशन डिटेल्स देना है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको यहाँ पे ग्रेजुएशन का यहाँ पे डिग्री का डिटेल्स देना है। उसके बाद यहाँ पे फुल टाइम आईटीआई का सर्टिफिकेट है तो यहाँ पे उसका भी डिटेल्स देना है। उसके बाद यहाँ पे डिप्लोमा का आपके पास सर्टिफिकेट है तो उसका भी डिटेल्स आप दे सकते हैं। अगर आपके पास पीजी डिग्री है तो यहाँ पे उसका भी डिटेल्स दे सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अगर आपके पास प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन है तो यहाँ पे आप उसका भी डिटेल्स दे सकते हैं। अगर आपके पास कोई अदर डिग्री है तो यहाँ पे उसका भी डिटेल्स आप दे सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अगर आपके पास वर्क एक्सपीरियंस है तो यहाँ पे आप उसका भी डिटेल्स यहाँ पे दे सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कौन-कौन सी लैंग्वेज आती है तो यहाँ पे उस लैंग्वेज पे सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद यहाँ पे रीड राइट स्पीक यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ से आपको वैलिडेट your details पे क्लिक करना है। Then यहाँ से आपको सेव एंड नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर लेना है।
अब दोस्तों आपके फॉर्म का प्रीव्यू पेज ओपन होके आ चुका है। अब आपने जो भी डिटेल्स फिलअप किया है उसे एक बार आप यहाँ पे चेकआउट कर लीजिए। सारे डिटेल्स चेक करने के बाद दोस्तों अगर आपके फॉर्म में कहीं गलती है तो यहाँ से आप बैक बटन पे क्लिक करके यहाँ से आप एडिट या मॉडिफाई कर सकते हैं। अगर आपका फॉर्म सही है तो यहाँ पे आपको कंप्लीट रजिस्ट्रेशन पे आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप कंप्लीट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस दिखेगा। अब दोस्तों यहाँ से आपको आपको पूछ रहा है कि आप श्योर हैं, क्योंकि यहाँ पे आप यहाँ पे फाइनल सबमिट यहाँ पे करने के बाद आप यहाँ से एडिट या मॉडिफाई नहीं कर सकते हैं। अगर आपको एडिट करना है तो यहाँ से आप कैंसिल करके यहाँ से बैक बटन पे क्लिक करके यहाँ से आप एडिट कर सकते हैं। अगर आपको फॉर्म सही है तो यहाँ से आप चेक मार्क पे क्लिक कीजिए, उसके बाद यहाँ से आप ओके कर दीजिए। अब दोस्तों यहाँ पे आपको अपना यहाँ पे पेमेंट करना है, एग्जाम फ़ी यहाँ पे पे करनी है। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों इस कैप्चा कोड को एंटर करना है, देन यहाँ से आपको सबमिट बटन पे क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पे आप पेमेंट पेज पे आ चुके हैं। अगर आप डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड से पेमेंट कर रहे हैं तो यहाँ पे अपना कार्ड नंबर डालिए, एक्सपायरी डेट, सीवीवी नंबर, उसके बाद यहाँ पे कार्ड होल्डर नेम डाल के यहाँ से मेक पेमेंट पे क्लिक कर लीजिए। पेमेंट सक्सेसफुल होने के बाद दोस्तों आप पोर्टल से लॉग आउट हो जाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पे आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड और इस कैप्चा कोड को डाल के यहाँ से आपको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आप यहाँ पे प्रिंट एप्लीकेशन पे क्लिक करके आप यहाँ से आप अपना फाइनल प्रिंट आउट ले पाएंगे फ्यूचर यूज के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। दोस्तों आशा करता हूँ आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.